सेर नहीं बेडिया बनो केवल बेडिया ही एसा जानवर है जिसे अब तक पट्टा नहीं पहनाया गया है संभाल कर रखी होई चीज और ध्यान से सुनी हुई बाते कभी न कभी काम आही जाती है तोता इतनी स्पीड से भी उड़ सकता है कि दिल्ली को इधर से उधर पचास मिनट में पार कर दे आप सभी को धनतेरस की हर्दिक सुब कामनाएं इंतिजार है मौका है हिसाब होगा हर धोके काम अगर यूद तुम्हारे मन में है तो तुम्हें सस्त्र की नहीं सास्त्र की ज़रुत है इंसानियत कभी मत भोलना यारो क्योंकि हम जीवन में पैसे पा सकते हैं पैसे से जीवन नहीं पा सकते हैं खुद के ओपर विश्वात रखो साहे फिर देखना एक दिन एसा आएगा घड़ी दूसरे की होगी और समय आपका बताएगा राजा बनने के लिए आपका साइज नहीं आपकी कावलियत मायने रखती है उमीद मत छोड़ना कभी उतार चढ़ाओ तो जिन्दगी में आते जाते रहते हैं भगवान से नहीं अपने गलत कामों से डरना चाहिए क्योंकि भगवान तो माप कर देते हैं लेकिन कर्व कभी मा आप नहीं करते हैं जो किया है उसका फल जरूर मिलता है लोगों के बारे में सोचना छोड़ चुका हूं अब दिल और दिमाग में बस पैसा रहता है मुझे समझ पाना इतना आसान नहीं है गहरा समुन्द्र है खुला असमान है मन की व्यथा समीट नहीं तो अपने पन से ह को अगर नहीं मारेगा धर्मे अधर्म केवल सुकք की दिनों में दिखाता है मुझे सिर्फ इंसानियत का धर्म काम आता है जिंद्गी में धीरे चलकर भी कभी नहीं रुके तो यकिन मानिये आप सबसे तेज चल रहे हैं आपकी किस्मत आपके भैजलों से तै होती है आपकी कंजीशन से नहीं कुछ लोग आपको पसंद नहीं करेंगे इसलिए नहीं कि आप सही हो बलकि इसलिए कि आप अलग हो जो समस्या है ही नहीं उसे जाद सोच सोच कर बड़ा नहीं बनाना चाहिए अगर आपने आज नहीं छोड़ा तो ये चोन आपको एक दिन खत्म कर देगा टेकनालोजी को इतना अंधान होने दे कि वो आपका ही उपभोग करे राजा बनना इतना ही असान होता तो आज हर कोई राजा होता नौकर नहीं अगर एक परसंट भी मौका मिलता है तो पूरी जान लगा दो काम्याबी मिलना दय है रहा दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी अच्छे लगी तो लाइक सेयर जरूर करना